चल।
आज मैं अपनी बात डालूंगा, आज मैं मर गया भैया।
हाय गाइस, तो कैसे हो आप सब। तो वेलकम करता हूँ PRG gamer की एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों सॉरी करना चाहूँगा, रात की वीडियो नहीं आई क्योंकि बस यार थोड़ी मजबूरी थी, इसलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो कल की वीडियो का शाउट आउट जाता है सबसे पहले कमेंट का, जो है Jaguar F F O P bro, thank you bro, thank you. तो सेकंड कमेंट था हमारा अभी बर्न सिंह, तो यार नाम थोड़ा मुश्किल है, अभी बर्न सिंह फर्स्ट कमेंट, तो थैंक यू। नाम अगर गलत हो तो यार माफ़ करना। बाकी है Asomiya gaming F F second view, तो थैंक यू। लड़की है शायद आई थिंक सिस, तो थैंक यू सिस्टर। तो बाकी नंबर फोर पे है प्रांतिक जैन, तो यार मुश्किल मुश्किल नाम लग रहे हैं, तो सॉरी यार, लेकिन फर्स्ट कमेंट है, थैंक यू यार। बाकी है नवीन गेमिंग वाई टी, तो थैंक यू दिल से, आई लव यू. तो दोस्तों आप भी कमेंट किया करें, तो आपका जो भी कमेंट हुआ करेंगे मैं शो कर दिया करूँगा यहाँ पर। तो दोस्तों आज की अपडेट काफ़ी मज़े वाली होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो दोस्तों बहुत ज़बरदस्त इवेंट हमारी गेम में आने वाले हैं, लेकिन जो अभी हमारा जो लेटेस्ट इवेंट चल रहा है, चले उसके ऊपर डायमंड को करते हैं बर्बाद, तो देखते हैं कि वो बंडल कैसा दिखता है। तो चलो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दें PRG gamer को और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना, क्योंकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो गाइस हुआ क्या, चले पहले थोड़ी सी स्टोरी की बात भी करते हैं। तो ये वाला बंडल free fire ने थर्ड एनिवर्सरी के इवेंट में दिखाया था माइलस्टोन वाले के अंदर। तो सब दोस्त बोल रहे थे हो सकता है आज खुले, कल खुले, परसों खुले, लेकिन भाई ऐसा करते करते ना ये जो बंडल है फेडेड व्हील के अंदर आ गया। हाँ मुझे पता है दिल पे छुरियाँ चल गई होंगी लोगों के, दुख तो हुआ होगा, पर क्या कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन यार ये बंडल काफ़ी ओपी बंडल है। तो चलें इसको मैंने ये दो चीज़ें रिमूव कर दी यहाँ से। तो फर्स्ट स्पिन फ्री, तो दोस्तों फ्री में निकलेगा हमारा बंडल। आई थिंक आज लकी डे है तो होना तो चाहिए। तो कंफर्म, तो निकल जा भाई, निकल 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 जा, निकल, क्या निकला क्या निकला, निकल जा भाई। ओ भाई फ्रैगमेंट, तो कोई बात नहीं, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। बंडल तो हमने निकाल के रहना है, हमें बंडल चाहिए, free fire बंडल। जितने डायमंड लगे हैं लगा देंगे, लेकिन बंडल हमको चाहिए। तो चलें फिर से करते हैं कंफर्म। तो सेकंड ट्वेंटी नाइन का हुआ है, तो ओपन नहीं, गन नहीं चाहिए, बंडल। और यार शिट, कोई बात नहीं यार। पैराशूट, तो यार पैराशूट तो आपको पता है कि कितना ज़रूरी है, पैराशूट नहीं होगा तो हम जहाँ से गिर जाएंगे। चलें ओके करते हैं, इसके बाद चलते हैं आगे और देखते हैं कि क्या निकलता है। यानी कि दो स्पिन हमारे हो चुके हैं, तो तीसरा स्पिन अब देखते हैं कि तीसरा स्पिन, हाँ भाई क्या करें, करना तो है भाई। चलें यार डायमंड लगाते हैं, फिलहाल थोड़े थोड़े डायमंड लग रहे हैं, महसूस नहीं होगा। तो तीसरा बॉक्स, तो निकल जा बंडल, बंडल, बंडल पे रुकना, बंडल पे। ओ भाई एक फ्रेगमेंट सर में मारेंगे एक फ्रेगमेंट को हम।
चलो कोई बात नहीं। अभी देखो दोस्तों डायमंड जो है ना अचानक से बढ़ेंगे, देखना। पहले अब 29 था, अब देखते हैं कितना हुआ है, 59। तो अब भी बारे में अगर बंडल निकल जाता है तब भी हमें प्रॉफिट होगा कि ये बंडल अगर हमें इतने सस्ते में मिल जाएगा। तो अभी देखते हैं कि क्या निकलता है। ओ भाई साहब बैनर, तो भाई ये बैनर निकला है हमारा 59 डायमंड के अंदर। तो दोस्तों डायमंड में ऊंच नीच हो सकती है क्योंकि मैं अलग अलग सर्वर पर टॉपअप करके वीडियो बनाता रहता हूँ। तो डायमंड पे तो इतना गौर नहीं करना कि यार वहाँ पर इंडिया सर्वर पर कम डायमंड में खुलता है तो यहाँ महंगा, तो इस बात को इग्नोर किया करो क्योंकि मेरे पास बहुत सारी आइडियाज़ है, आइडियाज़ नहीं सॉरी आईडी हैं। <laughs> तो चले गाइस अब करते हैं 199 का टॉप। ओ ओ अरे यार ये तो बंडल के ऊपर रुकने के बाद फ़ौरन आगे चले गया यार, हद हो गई यार, ऐसा तो नहीं करना चाहिए free fire. 499 यार क्या करें, कल टॉपअप किया है कितना 1500 डायमंड का टॉपअप की वीडियो बनाने के लिए। अभी निकल जा बंडल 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 बंडल। ओ भाई साहब तो निकल गया बंडल हमारा। तो आप देख सकते हैं ये हमारा बंडल जो कि काफ़ी अच्छा बंडल है। सब लोगों को यार ये पसंद था बंडल, लेकिन फ्री में अगर मिलता तो और पसंद होता, लेकिन यार डायमंड में मिला, लेकिन कुछ भी है, लेकिन दोस्तों मिल चुका है ये वाला बंडल जो कि काफ़ी औसम है, काफ़ी ओपी बंडल है। तो क्या कह सकते हैं, लेकिन इसका भाई बंडल मेरा आपके पास नहीं है तो क्या हुआ, फीमेल कैरेक्टर का बंडल तो आपके पास है ना, तो कोई बात नहीं, होता रहता है। चलें दोस्तों इसको क्लेम करते हैं, यहाँ से ओके कर लेते हैं। अब चलते हैं अपडेट की तरफ। तो अपडेट से पहले आप छोटा सा आपको एक चीज़ बताऊं कि अगर आप इस बंडल के ऊपर, सॉरी बंडल नहीं, कोई भी ऊपर अगर आप इमोट मारते हो, चलो मैं आपको इमोट दिखाता हूँ, और साथ जो आपकी पेंगुइन पेट है उसका इमोट लगाते हो, दोनों एक जैसे डांस करते हैं। चले मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। तो ये काफ़ी अच्छा और काफ़ी मज़े वाला है। तो ये पाँच चीज़ें मिल गई हैं। अब चलते हैं बैक, और यहाँ से हमने इमोट लगाना है, ये ताड़ी वाला इमोट, और यहाँ से हमारे जो पेंगुइन के नीचे वाला इमोट देखना अभी, ये एक साथ ये चीज़। तो कैसा लगा दोस्तों यार, काफ़ी अच्छा लगा मेरे को। तो चलो चलते हैं अब अपडेट की तरफ। तो पहली अपडेट निकल के आती है डीजे आलोक के डिस्काउंट की। तो अलग अलग सर्वर पे अलग अलग डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। जैसा कि मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था कि 80% का डिस्काउंट मिला है दूसरे सर्वर पे, तो एक और सर्वर पे दे दिया गया डिस्काउंट, तो वो भी आपको दिखाता हूँ, 67% डिस्काउंट। चले मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ, लीक्स निकल के आ चुकी है कि डीजे आलोक का डिस्काउंट बहुत जल्द इंडिया सर्वर पे आपको देखने को मिलने वाला है। हर सर्वर पे अलग अलग डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। जैसे कि मैंने आपको कल दिखाया था उसके ऊपर था 80% का डिस्काउंट, तो यहाँ पर है 67% का। तो इंडिया रीजन का जो डिस्काउंट होगा आई थिंक 50% ही होता है स्टोर में ज़्यादातर हमारे पास जो डिस्काउंट आता है। तो हमको जो इंडिया सर्वर पर डिस्काउंट देखने को मिलना है वो 50% ही होगा। तो 50% ऑफ का आप देख सकते हैं कि यानी कि आपका 250 डायमंड के लग ही जाएंगे डीजे आलोक लेने के ऊपर। फिर भी अच्छा है, दे दें 50% ऑफ पे भी हम खुश हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग यही कमेंट करते हैं कि यार डिस्काउंट कब आएगा। तो दोस्तों बहुत जल्द आपको डिस्काउंट देखने को मिल जाए। तो दोस्तों अगली अपडेट निकल के आती है हमारी जो रैंक के जो न्यू सीज़न है उसके बैनर की।
बैनर के साथ साथ उसके जो बंडल्स हैं, तो बंडल तो आपको पता है कि मिलते नहीं है, मिलती है सिर्फ शर्ट। तो चले मैं आपको शर्ट दिखा देता हूँ कि शर्ट कौन सी मिलने वाली है। पहले मैं आपको बैनर दिखाता हूँ। तो चार से पाँच किस्म के बैनर होंगे, तो आप देख सकते हैं ये पाँच तरह के बैनर हैं ऊपर, सिल्वर, गोल्ड, डायमंड, सारे के सारे ऊपर हीरोइक और ग्रैंड मास्टर के। तो ये काफ़ी अच्छे अच्छे हैं, सीज़न सत्रह के बैनर होंगे, तो काफ़ी मज़ेदार लगे मेरे को, काफ़ी अच्छे लगे। हीरोइक का तो हमेशा से रेड ही रहा है कि जब भी आता है बैनर रेड में होता है। तो गोल्ड की शर्ट कुछ इस तरह की देखने को मिलेगी, तो देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी अच्छी लगी। तो इसके साथ साथ एक होगी हमारी जो रेड कलर की, वो होगी हीरोइक वाली। तो यार ये हीरोइक की है, ये ओ सॉरी ये गोल्ड की है या ग्रैंड मास्टर की है, तो पता नहीं यार, गोल्ड ही लिखा हुआ शायद, आई थिंक गोल्ड ही है। तो गोल्ड की ऐसी होगी, ग्रैंड मास्टर की तो आई थिंक मिलती नहीं है, वो तो हमें सिर्फ उसके बैनर मिलते हैं। तो यार कभी गए नहीं है ना, एक दफ़ा ही गए थे लेकिन कुछ मिनटों के लिए, इसके बाद फिर हीरोइक पे फेंक दिया उन्होंने। बस यार दुख नहीं बट बांटा हमारे। तो चले यार देखिए ये शर्ट हमारी, तो हीरोइक की शर्ट कुछ ऐसी दिखेगी, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा भी हुआ है रोमन के ऊपर के सत्रह। तो भाई काफ़ी औसम है, काफ़ी अच्छी लगी मेरे को, क्योंकि सर्दी आने वाली है कि हमारे करेक्टर को सर्दी भी नहीं लगेगी। तो दोस्तों अब बात करते हैं इससे अगली अपडेट की। तो यार अभी काफ़ी ज़्यादा दोस्त कह रहे हैं टॉप अप रिवार्ड तो आ गया पेंगुइन, लेकिन नेक्स्ट टॉप अप रिवार्ड कौन सा होने वाला है। तो यार जो नेक्स्ट टॉप अप रिवार्ड होने वाला है, ना वो फ्लेमिंग ग्लू वाले, ना कोई और ग्लू वाले, इस दफ़ा जो लीक्स निकल के आई है वो है हमारी कटाना की स्किन, जिसको मैंने पिछली वीडियो में भी कवर कर लिया था उस न्यूज़ को, लेकिन अब मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ पूरी की पूरी वीडियो। तो वीडियो में देखेंगे कैसी दिखती है कटाना, लेकिन मुझे इतनी ख़ास नहीं लगी, इतनी अच्छी, जैसे कि फ्लेमिंग वाली काफ़ी अच्छी लगी, लेकिन ये बस गुजारा है। चलिए आप देखते हैं स्क्रीन के ऊपर यहाँ पर लिखा है वन फोर्टी डायमंड का, तो यार वन फोर्टी पे नहीं होगा, ये ज़्यादा का होगा, कम से कम तीन सौ डायमंड के टॉप अप रिवार्ड भी आपको ये गन गन नहीं सॉरी यार कटाना, तो यार कटाना देखने को मिल जाएगी। तो इसमें इन्हें एनिमेशन नज़र नहीं आया, लेकिन बस ठीक ठाक ही। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ से क्लेम करके देख सकते हैं यहाँ पर, तो यहाँ से क्लेम हो चुकी है। तो ये कुछ ग्लिच चल रहा है free fire का, आपको पता है कल की टॉप अप रिवार्ड की वीडियो में भी मेरा ये ग्लिच हुआ था कि दो चीज़ें एक साथ मर्ज हो गई थी, तो यहाँ पर भी सेम टू सेम वैसा ही हो रहा है। तो यार जैसी भी है देख सकते हैं यहाँ पर, अगर आपको अच्छी लगेगी तो आप तीन सौ डायमंड के टॉप अप पे आप हासिल कर सकेंगे नेक्स्ट टॉप अप रिवार्ड, यानी कि आज से पाँच दिन बाद या छः दिन बाद, यानी कि आ जाएगा, वन वीक के बाद आता है, तो उसमें आप देखने को मिल जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर ऐसी होगी हमारी कटाना की स्किन टॉप अप रिवार्ड वाली। तो दोस्तों अब बात करते हैं अगली अपडेट के बारे में। जो अगली अपडेट निकल के आती है वो है हमारे एक न्यू करेक्टर के बारे में। अगर आपको नहीं पता तो अगर आप वीडियो को एंड तक देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। आपने करना क्या है कि आपको जाना है अपनी गेम के अंदर, वहाँ से आपको जाना है अपने करेक्टर वाले सेक्शन के अंदर। चलें क्लिक करें और यहाँ से आपको चेंज पे क्लिक कर देना है और यहाँ से जाना है नीचे हयातो के ऊपर। हयातो के नीचे देख सकते हैं एक लॉक लगा हुआ है, तो वहाँ पे आपने क्लिक कर देना है। तो जैसे ही वहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो हयातो है वो नीले कपड़े पहन के आपके सामने हाजिर हो जाएगा।
तो देख सकते हैं ये रहा। तो दोस्तों ये हयातो है ना बहुत कमाल का है, इसकी एबिलिटी भी बहुत कमाल की है, बहुत अच्छी लगी मुझे इसकी एबिलिटी। लेकिन अभी आपका क्वेश्चन ये होगा कि इसको हमने क्लेम कैसे करना है। तो नीचे आप देख सकते हैं कि आपका ऑप्शन होगा, येलो कलर का ऑप्शन लिखा हुआ है, तो आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपके सामने कोई मिशंस आएंगे। तो सबसे जो पहला मिशन है, आप कस्टम कार्ड बना के भी इसको कंप्लीट कर सकते हो। जो पहला मिशन है आपको सोलह हज़ार का डैमेज देना है। तो मैं आपको आइडिया दूंगा, आप सी एस मोड खेलें ईजिली, ए के यानी सॉरी यार ए के नहीं, ए डब्ल्यू एम के हेडशॉट मारें या डाउन करके इसको हेड पे मारें तो आपको जल्दी ये कंप्लीट हो जाएगा। दूसरा मिशन जो निकल के आता है यहाँ पर वो है आपको तीन किल करने हैं कटाना के साथ। तो आई थिंक वो आपको रूम बनाना होगा या फिर आपको क्लासिक या रैंक खेलनी होगी। तीसरा मिशन जो है वो है आपको कि आपको दस प्लेयर को किल करना है जब आपकी एच पी सौ से कम हो। सौ से कम हो, दो सौ से नहीं, मैं दो सौ समझ के करता रहा, बाद में पता चला कि भाई सौ होनी चाहिए। तो जो नंबर फोर है उस पर आपको टेन टाइम बुया करना होगा। सी एस मोड में भी बुया कर लें चलेगा, मैंने बुया किया तो वो गिनती में आ रहा है। उसके लिए आपके पास जो ये ये जो येलो वाला टोकन जो कि Elite pass लेने पर मिलता है तो उसका होना आपके पास ज़रूरी है, जिसका नाम यार अवाकिंग शार्ड ऐसा कोई नाम है अजीब सा। उसके बाद आप क्लेम कर सकेंगे इस करेक्टर को। तो करेक्टर तो कर लेंगे, लेकिन इसकी एबिलिटी क्या है दोस्तों? यार ये एबिलिटी ना भाई बहुत कमाल की एबिलिटी है। अगर आपको पसंद आएगी तो आपके लिए कमाल की है, अगर आपको पसंद नहीं आएगी तो यार आपके लिए किसी काम की नहीं है। तो आप देख सकते हैं राइट के ऊपर यार इसकी जो एबिलिटी है, अगर आपको कोई फायर करता है तो वो बीस परसेंट कम कर देगा उसका जो डैमेज होगा। तो ये बढ़ भी सकता है, जैसे आप लेवल बढ़ाते जाएंगे तो ये बढ़ता जाएगा। और पचास सेकंड के बाद दोबारा से आप इसकी जो एबिलिटी को कर सकते हो दोबारा से कंटिन्यू। तो आप देख सकते हैं जैसे फायर किया तो उसके सामने एक शील्ड बन गई, तो इसके सामने एक शील्ड बन जाएगी जिससे आपको डैमेज कम पड़ेगा। लेकिन अगर आपका मुंह पिछली तरफ है तो बैक साइड पर अगर फायर लगता है तो वो आपको फायर लगेगा, तो तब एबिलिटी काम नहीं करेगी। तो याद रखना, अगर किसी से फाइट करनी हो तो आपको छाती चौड़ी करके खड़े हो जाना है कि भाई बोलो मार। तो ज़्यादा भी नहीं, कुछ सेकंड के लिए इसकी पावर होती है, इसके बाद ख़त्म हो जाती है। तो इस बात का ध्यान रखना जब भी किसी से फाइट करना है सामने, ऐसे ना आपको एनिमी को देख के भागो और इसकी पावर लगा लो तो भाई पीछे से जो गोलियाँ पड़ेंगी ना, आए हाय मज़ा आ जाएगा। इसलिए जब भी आपने इसकी एबिलिटी यूज़ करनी है तो आपने उसके सामने से फाइट करनी है, क्योंकि उसका डैमेज कम हो जाएगा। तो बस ये यही वीडियो थी आज की। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। लाइक एम टेन थाउजेंड का होगा तो आई होप कि आप पूरा कर दोगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखना। Bye friend.